हेलो फ्रेंड स्वागत एक बार फिर से मेरे टूचर अर्विज मेसलिक के रामर में मैं आज आप लोगों को असियंस का कॉंड कैसे बनाए चाहता उसको बताने जा रहा हूं यह भी अलग है जो नियम से थोड़ा अलग है इसको होता इसको याद करना पड़ेगा आपको इसक एक लाइन एक लाइन देखे हमने खिच दिया अब इसके बीच में आप कहीं भी पॉइंट मान लिजे हमने पॉइंट देखे हैं पर मान लिया इसका नाम मैं दे दे रहा हूं ए ठीक है अब क्या करेंगे एक कुछित दूरी लेकर एक कुछित दूरी लेकर हम क्या करेंगे एक अर्दविर्त बनाएंगे उचे त्रिज्या लेकर क्या कर रहे हैं एक अर्दविर्त बना रहे हैं तो देखिए हमने इसको अर्दविर्त बना दिया ठीक है तो यह अर्दविर्त बनाने के बाद क्या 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 दो पॉइंट पर इस रेखा को काटा तो यहां पर हमने यह नाम दिया तो इसको मैं B दे दे रहा हूँ और इसको C नाम दे दिया ठीक है तो यह आप कहोगे तो उसके बात क्या करेंगे यही दूर हिलने ना पाए जितने से आप इसको अर्धवृत बनाए हैं यह अरक लगाए हैं यह हिलने ना पाए क्या करेंगे C को केंद्र मान कर दिखिए करक्ष हमने लगा लिया अब इस पॉइंट को आप डी मान लिए इस पॉइंट को जब आप डी मान लिए अब क्या करेंगे बी और डी की दूरी माप लिजिए बी और डी की दूरी आप क्या करेंगे अपने कमपास में इसको भर लेंगे दिखिए हमने इसको क्या क् भर लिया ठीक है एक एक MMM कातर होता है तो इसको अब ध्यान पुर्वmbласт क्या करेंगे भरेंगे ताकि ने एक MMM कअदर मतलब कि आप siis नहीं बैठेगा तो देखे हमने भर लिया इसको इस दूरी को ठीक है अब क्या करेंगे यही दूरी हिलने ना पाए है हम यहाँ देखे अर्क लगा दी ओपर के तरफ में ठीक है औहीं दूरी फिर हिलने ना पाई कि HE को इंद्र मार्क हमने अًरक लगा अब यहीं दूरहलने नपकर donger केंड हैं पाए हुपकेंद्ध हएंद्ध करें अब फिर लगाएंगे जो दिसरे हो परसुप्र करेंगें के मिलान देगाैंगे इसको पहले देख लेते हा ओसी पर नहीं यह नहीं तो गड़ बढ़ हो जाएगा, तो फिर हम देखें, क्या कि है, मिला कि इसको आगे बढ़ा दिए, यहाँ पर arrow का mark बना सकते हैं, तो इसका a, b, c, d हुए तो इसको हम e-naam दे सकते हैं, चीड़ें, अब इसको मैं माँप केงडिक, मेजर करके असियंस ठीक है देखेंगे 100 इसको उपर है 80 के बाद यहीं कि पहले एटियंस होता है तो यह देखें सेम से में आपका लाइन मिल रहा है तो यह एक बार फिर में क्या कर रहा हूं एक लाइन फिर में खिश दे रहा हूं कि देखिए मैं यहां पर एक लाइन फिर खिंशते हैं जिसका कोई माप नहीं है पने हिसाब से खिंश लिए हुद खिंश लिया इसको भी आप पॉइंट बना दीजिए यहां भी पॉइंट बना दीजिए चलिए इसका नाम में एबी देता हूँ जो आपने लाइन खेशा ए भी लाइन खेश को फिर क्या करेंगे अब फिर एक बार फिर ये कुछी दुरी ले कर उचिक तरिज्या लेकर हम क्या करेंगे एक कर लगाएंगे हिसाब से बहुत न बहुत बड़ा हो न बहुत छोटा हो देखिए हमने इसको अर्ग लगा दिया हिल ना पाए इसको पकड़ने में सबसे बड़ी कला है इसको बच्चे पकड़ते दोश मकसा त mogę झाला हो जाता है कि वर यह दिया अब आप यहां से फिर हिल लेना पाए यहां पर जो यह भी रेखा को पॉइंट काटा यहां से फिर एक अर्क लगाएंगे और आपको मालूमना चेक बार इसको काटने वह साथ हंस का बनता है मिलाने के बाद अब पुना है फिर से हम इसे यहां पर अर्क लगा देगे फिर साथ हंस बना यहां से मिलाने के बाद 200 बन जाता इसके परले बीडियों ने बताया है उसके बाद क्या करते हैं कि यह जो अर्क आपने लगाया है हिल नहीं पाए सको बढ़ा दे लिखी जैसे यहां पर दो बार कड़े विशे उपर भी हमने एक बार इसके अर्क बनाके दो बार काटा है अब हम इसका आधा कर देंगे ठीक है इस साथ चैंस को जि को जिना आधा करने का के होता है यहीहीं तरी जले या इसे भड़ा भी सकते हैं Henry लगा दे रहे हैं ठीक है एक लगाये पुणा ही हिल लेना पाएं पर ठीक है सवतं है यहां परणे लेना प्रह आपर फिर पुणा हम क्या कर सक दो prior पर फिर हम इसको काट दे रहे हैं ठीक है काटने के बाद हम क्या करेंगे ये जो point मिला है इस point से इन वहाले point से मिला के line को आगे खीच देंगे तो देखिए हमने कहा कि इस line को आगे खीचते हो यहाँ पर सही पुर्वर्वर रख लेंगे ताकि उसी पर होके जाए तो पुना हम लाइन को इसको खींच के आगे बढ़ा दिये तो मैं आपको मेजर करके माप करके दिखा दिता हूं क्या यह भी बना है कि नहीं बना है तो देखिए आपका यहां पर देखे बीच में 90 अंस है ठीक है तो मैं इसको रखके दिखाता हू आपको मापने आना चाहिए मा मेजर करने यह बलेक और लाइन पुलना चाहिए और सन का बीच वाला पार्ट है मिलना चाहिए तो देखे साब साब दिख रहा है यह जो आपका 90 है इसके पहले 80 है तो आपका सेम सेम एदम लाइन के उपर है अस्यवर्ण से यह भी बन गया ह आपको समझ में आगया होगा तो यह सिट्म को याद करके चाहें चाहें टूसे आप बना सकते हैं या दो नों आप से सकते हैं तो इसे और इट्रेस्टिक वीडियो जानने के लिए माइन चुंड करेंगे बेल आईकन के जोड़ दबाएंगे ताकि इस तो आपको मिल सके तो मैं इस समय एंगल बनाने का सिरीद चला रहा हूं कई को इसके पहले बना चुका हूं और फिर आगे भी बनाऊंगा तो इस्टोडेंट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विडिवाज के लिक थांक्स धन्यवाद